तो चलिए भगवान परशुराम जी के कैरेक्टर के बारे में हम इस वीडियो पे बात करेंगे कि भगवान परशुराम जी के बारे में हमें KALKI 2898 AD movie में क्या क्या देखने को मिलेगा। तो पहले से मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि भगवान परशुराम जी के कैरेक्टर को लेकर के Jr NTR जी का ही नाम उठ रहा था, उनके बारे में ही वो बता रहे थे, किसी और एक्टर के बारे में नहीं बता रहे थे या फिर Jr NTR जी को लेकर के आ, कोई कंफ्यूजन वाली बात वो नहीं कर रहे थे कि Jr NTR ही भगवान परशुराम जी के कैरेक्टर में आ रहे हैं बोल करके उनका भी कहना है। ओके, वो लोग भी ऐसा कह रहे हैं। तो भगवान परशुराम जी का कैरेक्टर जो है KALKI 2898 AD मतलब कल्कि की पार्ट वन जो है उसमें ज़्यादा नहीं है। ओके, बस उनका एंट्री है, उनका एहसास है कि पार्ट टू में वो कुछ कमाल करेंगे। और KALKI 2898 AD movie में बस इतना पता चलेगा कि कल्कि अवतार को भगवान परशुराम जी का मदद मिलेगा, तो वो जो एहसास है वो पार्ट टू के लिए होगा। और ये जो एंट्री जो बताया जा रहा है कि भगवान परशुराम जी का जो एंट्री जो होने वाला है वो जो बोला, बोला जा रहा है, मेरे हिसाब से मैं सोचता हूं कि ये क्लाइमैक्स में होगा, क्योंकि क्लाइमैक्स में अश्वत्थामा को मुक्ति मिलेगा, अश्वत्थामा कल्कि अवतार को अलविदा कहने वाले हैं। ओके, तो उसके बाद कल्कि अवतार को मदद कौन करेगा। ओके, मतलब आप जरा सोचो, यहाँ पे जरा सोचो आप कि क्लाइमैक्स में घमासान युद्ध होता है कली के साथ, घमासान युद्ध होता है, बहुत खतरनाक युद्ध होता है, और आखिर में कुछ ऐसा हो जाता है जो कि अश्वत्थामा की मृत्यु हो जाता है इमोशनल एंगल के साथ। ओके, और उसी बीच उसी बीच परशुराम जी का मतलब भगवान परशुराम जी का एंट्री होता है, और वो भी Jr NTR के साथ। तो पार्ट टू के लिए एक्साइटमेंट कितना बढ़ेगा जरा सोचो। और अभी तो एक एक और अपडेट है जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल होता है। ओके, बहुत ही ज़्यादा अभी वायरल हो रहा है, आप लोगों के पास भी पहुंच चुका रहेगा कि KALKI 2898 AD movie का जो क्लाइमैक्स है वो कुछ एवेंजर इन्फिनिटी वॉर की तरह है, जो कि पार्ट टू की स्टेज को तैयार करेगा, पार्ट टू के लिए एक्साइटमेंट को बढ़ाएगा। यहाँ पे एकदम से क्लाइमैक्स नहीं होगा, कंक्लूजन नहीं है कि भगवान परशुराम जी की एंट्री के साथ कल्कि पार्ट वन मतलब KALKI 2898 AD movie का क्लाइमैक्स कुछ सेट किया गया है, जो कि पार्ट टू के लिए एक्साइटमेंट को बढ़ा देगा। और Jr NTR इसमें आ रहे हैं तो भाई साहब ये और, और कमाल का होने वाला है। तो गाइस मैं यहाँ पे ये सोच रहा था, मैं यहाँ पे ये सोच रहा था, देखो ये जो कल्कि मूवी जो है, कल्कि मूवी का पूरा का पूरा जो प्लॉट जो है दो पार्ट में बने, तीन पार्ट में बने, जितने पार्ट में बने फिल्म को, जितने जितने आ, जितने हिस्सों में ये दिखाना चाहते हैं, पूरा का पूरा फिल्म जो है कल्कि अवतार के ऊपर है। और कल्कि अवतार कौन है? डार्लिंग Prabhas है। तो हीरो तो कल्कि अवतार में मतलब डार्लिंग Prabhas ही है, मतलब कल्कि मूवी के हीरो जो है वो मेन हीरो जो है वो डार्लिंग Prabhas ही है। लेकिन इसका जो पार्ट टू है, KALKI two eight कल two eight nine eight AD यहाँ पे नहीं आएगा, कल्कि मूवी का जो पार्ट टू है उसमें हमें ज़्यादातर भगवान परशुराम जी की अहम किरदार देखने को मिलेगा। मतलब Jr NTR पार्ट टू में बहुत कमाल का काम करने वाले हैं, इसलिए तो Jr NTR जैसा ही एक्टर को लिया जा रहा है। मतलब पार्ट टू में डार्लिंग Prabhas का जितना रुतबा होगा उतना ही भगवान परशुराम जी का भी होगा, मतलब Jr NTR का भी होगा। कल्कि अवतार और भगवान परशुराम, कुछ इस तरह का कहानी है भगवान परशुराम जी के साथ। क्योंकि भगवान परशुराम जी के कैरेक्टर के बारे में, उनके बारे में आप लोगों को पता है कि वो आ, तीन तीन बार, मेरे ख्याल से मैं जितना जानता हूँ, तीन तीन बार पूरा समग्र पृथ्वी को हरा दिए थे, पूरा पूरा दुनिया को हरा दिए थे, सारे के सारी दुनिया को तीन तीन बार हरा दिए थे। इतने बड़े आ, मतलब प्रलयकारी हैं वो, इतने बड़े महावीर हैं वो, इतने मतलब इसलिए तो वो भगवान भगवान कहलाते हैं वो। ओके, तो इतने बड़े कैरेक्टर को, कैरेक्टर के साथ मतलब कल्कि अवतार का आ, किस तरह का जॉनी होने वाला है वो तो बहुत खतरनाक होगा ना। गाइस पार्ट टू कितना जबरदस्त होगा जरा सोचो। खैर होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, have a nice day, take care.